नमस्कार, made in Assam YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लाया हूँ और इस वीडियो में हम बात करेंगे इस स्टैंड ड्रिल के बारे में। तो मैंने तीन दिन पहले ही ख़रीदा है और वीडियो आरंभ होने से पहले मैं एक बात कर दूँ, वीडियो का क्वालिटी और मेरा हिंदी पे मत जाइएगा क्योंकि दोनों ख़राब है और उसे ठीक करने में मुझे टाइम लगेगा। ठीक है, तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है stand drill machine. इसको मैंने तीन दिन पहले लोकल मार्केट से परचेज़ किया। इसकी खासियत और इसकी बुराइयाँ मैं आप लोगों को बताऊंगा और लास्ट में बताऊंगा कि आपको इसको लेना लेना चाहिए या नहीं। ठीक है, तो यह है इस ड्रिल का स्टाइल। तो इसमें है डबल कैपेसिटर मोटर। तो इस मोटर में दो कैपेसिटर है, एक ये इधर है और एक इधर। ठीक है, और ये 370 वाट का मोटर है। इसका आरपीएम है 1425। मतलब इस मोटर का जो स्पिंडल है, मतलब ये ड्रिल का नहीं, वो अलग हो जाएगा। इस मोटर का जो स्पिंडल है वो एक मिनट में 1425 बार घूमेगा। ठीक है, या घूमता है। और ये 370 वाट मतलब हाफ एचपी का मोटर है। और इस मोटर में दो कैपेसिटर है, आप देख ही रहे हैं। तो इसका नाम हुआ capacitor start and capacitor run motor. एक कैपेसिटर मोटर को स्टार्ट करने के लिए और एक कैपेसिटर मोटर को रन करने के लिए। अगर आप इनमें डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा, तो मैं उस पर भी वीडियो ले आऊँगा। ठीक है, ओके। तो मेरे पास पहले भी ये बेंच ड्रिल है इंको कंपनी का, उसका मैंने अनबॉक्सिंग किया हुआ है, उसका वीडियो मैं आई आई बटन पर दे दूँगा। तो इस ड्रिल में जो इसका बॉडी बनाया हुआ है ये कास्ट आयरन का है। ठीक है, यह सब कास्ट आयरन का है और इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत भारी है। ठीक है, लेकिन फिनिशिंग का क्वालिटी अगर आप देखें तो बहुत ही घटिया है। ऐसा फिनिशिंग मतलब आपको गुस्सा ही आ जाएगा। देखो आप क्या फिनिशिंग है। ठीक है, मुझे इसे इमरजेंसी में परचेस करना पड़ा क्योंकि मेरा दूसरे जो drill machine है उसका रैक टूट गया। उसके बाद इस ड्रिल में आपको वायर नहीं आएगा, खुद से लगाना पड़ेगा, आपको स्विच नहीं मिलेगा। जैसे इस इंको ड्रिल में एक स्विच है ना, तो यहाँ पर नहीं है, तो इसको मैंने खुद से लगाया है। यहाँ पर एक ट्रे दिया हुआ है जहाँ पर आप अपना बीट्स, ड्रिल बीट वगैरह रख सकते हो। वहाँ पर मैंने इस स्विच को लगाया है जिससे ये ऑन ऑफ होता है, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाती है बार-बार ऑन ऑफ करने के लिए। ठीक है, तो ये है इस ड्रिल मशीन का बेस प्लेट। क्वालिटी अच्छा है लेकिन फिनिशिंग ख़राब है। यह है बेड, बेड का क्वालिटी भी अच्छा है, ठीक है, लेकिन फिनिशिंग बहुत ही बुरा है। और इस बेड का मतलब एक माइनस पॉइंट ये है, इसको आप, अ, किसी भी एंगल में नहीं मोड़ सकते। मतलब, मतलब अभी तो ये 180 डिग्री पे है, अगर आप 45 डिग्री या 30 डिग्री पे ड्रिल करना चाहे तो आप इसके सहारे नहीं कर सकते। और इसका लीवर भी बहुत हार्ड है, मतलब स्मूथ होना चाहिए था, शायद यूज़ करने से वो अच्छा हो जाएगा, लेकिन आप इसको किसी भी एंगल में ड्रिल नहीं कर सकते। और इसका यह है पिलर, तो पिलर भी बहुत अच्छा है। और यह है एक ट्रे दिया हुआ है ताकि हम इस पे अपना टूल्स रख सकें। यह है मशीन का फीड, फीड हैंडल और यह है इस मशीन का फीड गेज। ठीक है, आपको कितना काटना है, मतलब कितने, अगर आपको किसी मेटल पर ब्लाइंड होल करना है तो आप उसके लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। ब्लाइंड होल मतलब आपको आर पार होल नहीं करना, ठीक है। आपके पास 20 एम एम का एक वर्क पीस है, आपको वहाँ पे 10 एम एम का करना है तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इंच पे है तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। और ये देखिए आप इसका क्वालिटी, ये इसका स्केल ऊपर नीचे हो रहा है, तो इस एक्यूरेसी का आप समझ ही गए होंगे ये क्या एक्यूरेसी देगा, ठीक है। और ये मशीन है सॉकेट टाइप, ठीक है। यहाँ पर, अ, आप आर्बर लगा सकते हो, इसको स्लीव बोलते हैं और इसको सॉकेट बोलते हैं या आर्बर बोलते हैं। उस पे ये आर्बर थ्रेडेड है, ठीक है, इसमें थ्रेड है और कुछ आर्बर में आपको, अ, टेपर मिलता है। ये आपका चॉइस है, किसी भी, अ, टाइप का आर्बर आप इस पे यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ी दिक्कत आती है, अ, इस मशीन में, शायद किसी और में है या नहीं, इस कंपनी का या इस मॉडल का मुझे नहीं पता। जब मैंने मशीन परचेस करके घर ले आया तो इसका जो स्पिंडल है, मतलब स्पिंडल तो मुझे लग रहा है ठीक ही है, लेकिन जब मैंने यहाँ पर ड्रिल बीट लगा के वर्क पीस पर होल करने की ट्राई की तो बहुत वॉबलिंग हो रहा था, बहुत ये काँप रहा था, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये है इसका वायर, ये बहुत कांपता है, ठीक है। ये बहुत गलत चीज़ है, ये बहुत गलत चीज़ है। अगर ऐसे ही ये कांपता रहा तो आपको एक्यूरेसी नहीं आएगा, मशीन का लाइफ कम हो जाएगा, मोटर पे भी लोड पड़ेगा, आपका बीट भी जल्दी ख़राब हो गया हो जाएगा। तो ये बहुत ही गड़बड़ वाला काम किया है ये तो बहुत, मतलब इससे लेकर मैं पछता रहा हूँ, ठीक है। इसका प्राइस मैं बाद में बताऊंगा, आप देख ले, आप मत लेना इसको, टोटल टाइम पास है, ठीक है। अगर ये वॉल्विंग हो रहा है तो इसका मतलब, अ, कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे कि आपका बीट ख़राब हो गया, बीट ही बैन है, तो मैंने बहुत सारे बीट लगाए, सब भी में एक ही प्रॉब्लम, ठीक है। उसके बाद स्पिंडल बैन हो सकता है, स्पिंडल तो मुझे अभी ठीक ही लग रहा है, या फिर बियरिंग ख़राब हो गया है, चाक भी बराबर लग रहा है, आर्बर को भी मैंने टेस्ट किया था, तो इसको फिर से मुझे टेस्ट करना पड़ेगा, अब मुझे इसको रिपेयर करना पड़ेगा। ये बहुत ही बकवास है। और अब बात करेंगे हम इसकी बेल्ट एडजस्टमेंट पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको, अ, एक दो तीन चार, चार स्टेप का पुली मिलता है। इसको कौन पुली भी बोल सकते हैं आप, भी पुली भी बोल सकते हैं। तो ये हो गया ड्राइवर पुली, ये ड्रिवन, ठीक है। तो ये घूमता है और ये घूम के इसको घुमाता है, और यहाँ पे लगा हुआ है एक बेल्ट, और इसको हम बोलते हैं भी बेल्ट, क्योंकि इसका शेप भी की तरह है। तो क्योंकि यहाँ पर पुली में जो स्लॉट है वो भी भी का शेप है, ठीक है। तो ये हो गया इसका ज्ञान। लेकिन आपको इसकी स्पीड को अप डाउन करने के लिए इस बेल्ट को ऊपर नीचे करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर ये मैकेनिज्म दिया हुआ है। यहाँ पर आप एक देख रहे हैं तो इस यहाँ पर एक नाट है, यहाँ पर थ्रेड कटिंग किया हुआ है, मतलब ये एक हाउसिंग बनाया है उन्होंने। और यहाँ पे ये एक रॉड है जो इस प्लेट पर कनेक्टेड है और इस प्लेट पर मोटर कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन जब आप इसको ढीला और टाइट करेंगे, ढीला करने में तो आसान है, जब आप बेल्ट की टेंशन, अ, लाएंगे या तो आपको बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी, मतलब आपको बहुत ही मुश्किल आएगा, ठीक है, क्योंकि अब जब करेंगे तब तो आपको पता चलेगा। वो जो ड्रिल मशीन है इंको का, तो वहाँ पर यहाँ स्प्रिंग मैकेनिज्म है। मैं कंपैरिजन वीडियो भी लाऊंगा तो वहाँ पर चीज़ आसान होता है, ठीक है। तो आप उस वीडियो के लिए रुकिए, तो मैं कंपैरिजन वीडियो में सब दिखा दूंगा। तो यहाँ पर ये नहीं है, तो इसकी खामियां बहुत है, लेकिन इसका जो मोटर है ये क्रॉम्पटन का है, बहुत अच्छा मोटर है। इसकी एक साल का वारंटी भी है और इसका जो टॉर्क है दो कैपेसिटर होने के वजह से बहुत अच्छा है, ठीक है। और ये रहा ड्रिल मशीन, इसका फिनिशिंग मैंने बताया बहुत ही घटिया है। यहाँ तो कलर ही नहीं आया, तो जल्दी रास्त पकड़ेगा या जंग लग जाएगा, मुझे इसको कलर भी करना पड़ेगा। तो सबसे ज़्यादा मुझे बुरा लगा इस, इसके कारण ये बहुत वॉल्विंग करता है, बहुत हिलता है, तो इसकी वजह से बहुत ही प्रॉब्लम हो सकता है। तो हो सके तो आप इसको मत ही ख़रीदो, लेकिन इमरजेंसी में मुझे ख़रीदना पड़ा, मैं भी ले आया। और मार्केट में नौगांव में, मतलब Assam में मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ पर और मुझे नहीं मिला, हर एक दुकान पर सिर्फ यही है। अगर मैं ऑनलाइन मंगाया होता तो अच्छा होता, लेकिन वहाँ पर टाइम लग जाता, मतलब काम भी रुक जाता, ठीक है। तो इसको ला के मेरा काम सॉल्व नहीं हुआ, ऊपर से बढ़ गया। तो यही है अब आज का वीडियो। और हाँ, लास्ट में आपको बता दूं, इसका प्राइस मुझे पड़ा बारह हज़ार का। तो अभी मुझे इसको ठीक करना पड़ेगा पहले, ये जो हिलता रहता है, उसके बाद मैं इसको रीपेंट करूँगा। और जैसे मैंने थोड़ा मॉडिफाई किया, इसको लगाया, ठीक है, तो वैसे ही मैं इस, इसकी बेड को ठीक करूँगा। और, और एक बात बताना भूल गया, इसका जो स्पिंडल है और ये जो बेड का सेंटर में होल है, ये प्रॉपर सेंटर में नहीं है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। अगर आप कभी ड्रिल करेंगे तो आपका बीट मतलब होल वर्क पीस पर होल करके इस प्लेट पर भी होल करेगा। होल तो नहीं करेगा, मतलब यहाँ साइड में लग, लगता है बीट, और बीट तो वॉल्विंग करता है, तो इसी वजह से बीट टूटने का चांस होता है, ठीक है। तो का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाना। Thank you.